नमस्कार साथियों, मैं ज्ञानेंद्र सिंह आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करता हूं Galaxy Classes में। कैसे हैं आप सभी लोग, क्या हाल चाल है भैया आप सभी के? तो भाई सभी को राम राम, राधे राधे, सत श्री अकाल, आदाब। कैसे हैं आप सभी लोग? तो प्यारे बच्चों, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि आज हम लोग आपके सामने लेके आए हैं 11 जनवरी 2023 के शिफ्ट नंबर 4 का क्वेश्चन। तो हम सभी लोग जानते हैं कि 11 जनवरी के जो है लगभग लगभग फर्स्ट सेकंड थर्ड को अच्छे तरीके से पढ़ भी लिया है और आज हम चौथे शिफ्ट के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। तो भाई देखेंगे कि क्या क्वेश्चन आ रहा है आपकी स्क्रीन पर। तो पहला क्वेश्चन आपका है भाई मेरे, ये आ रहा है आपका इकोनॉमिक्स से। क्या पूछ रहा है कि एनपीएस, एनपीएस एक स्वैच्छिक यानी कि जो ये नेशनल पेंशन स्कीम है, इसका फुल फॉर्म पहले आप जान लीजिए क्या है, नेशनल पेंशन स्कीम, ठीक है ना, national pension scheme, national pension pension scheme. तो एक बात ध्यान रखना, जो ये आपका नेशनल पेंशन स्कीम है बेटा, इसमें एक बात आप सभी लोग ध्यान रखना कि इसमें क्वेश्चन पूछता है आप सभी से कि एक क्वेश्चन ये आता है कि नेशनल पेंशन स्कीम जो है इस व्यवस्था को हमने शुरू कब किया था, है ना, इस व्यवस्था को हमने शुरू कब किया था। तो इस व्यवस्था को शुरू करने के पीछे रीजन क्या था? सरकार ने कई बार ऐसा भी कहा था कि भाई बहुत से लोग जो हैं अपनी पेंशन को लेकर प्रॉब्लम में हैं। आप जानते हैं कि सरकार ने वन रैंक वन पेंशन जैसे कॉन्सेप्ट को भी लॉन्च किया है। तो ये जो व्यवस्था है वो किसके तहत है, आइए पढ़ते हैं, देखते हैं क्या क्वेश्चन है। एक स्वैच्छिक परिभाषित योगदान सेवानिवृत्ति बचत योजना है जो ग्राहकों को सुव्यवस्थित बचत से अपने भविष्य के बारे में इष्टतम निर्णय लेने के लिए सक्षम बनाती है। ये मतलब सिंपल सी बात किया है कि ये कौन देखता है, तो सिंपल सी बात है, नेशनल पेंशन सिस्टम यही है, राष्ट्रीय पेंशन प्रणाली, ये इसी के अंतर्गत आता है, ठीक है। बस यहाँ पे आपको इसका फुल फॉर्म डाल देना है, बाकी आपका आंसर मिल जाता है, ठीक है। कई बार क्या होता है ना कि कुछ सवाल ऐसे होते हैं जो हमें लगते हैं कि हाँ ये बहुत ही कठिन है, लेकिन वो कठिन होते नहीं है, बड़े सरल होते हैं। वो कहते हैं ना, किसी एक बहुत अच्छे कवि ने कहा था कि कठिन लिखना, कठिन लिखना बहुत ही सरल होता है, लेकिन सरल शब्दों में लिखना बहुत ही कठिन होता है, ठीक है। तो कई बार ऐसा भी होता है कि हमारे सामने कुछ क्वेश्चंस ऐसे आते हैं, उसको देखते हैं कि भाई ये बहुत ही टफ है, बहुत ही टफ है, नहीं कर पाएंगे, देखते ही बस पलट दिया पन्ना, नहीं कर पाएंगे, हो गया। फिर क्या हुआ, अगर दिमाग लगाया तो आंसर मिल जाता है। कह रहा है कि गोम्फ नृत्य किस राज्य का है। देखो बच्चों, यहां स्पेलिंग में थोड़ा सा ध्यान रखें। अगर आप सभी लोग G O N P H की बात करेंगे और G O M P H की बात करेंगे तो दोनों चेंज हो जाएगा। ये हो जाएगा आपका गोवा का, ये हो जाएगा आपका गुजरात का। ध्यान रखें, ये दोनों अलग अलग हैं, ये दोनों अलग अलग डांस हैं, फोक डांस है, लेकिन ये जी ओ एन एफ है तो ध्यान रखें गोन्फ है तो ये इसका संबंध कहाँ से है, गोवा स्टेट से है। ध्यान रखेंगे, गोवा स्टेट से है, ठीक है, हाँ गोवा स्टेट से है, ये वहां का जो है डांस है।
अगला क्वेश्चन क्या आ रहा है प्यारे बच्चों, सभी लोग आ जाइए भाई, क्लासेस को अधिक से अधिक शेयर कर दीजिए आप सभी लोग। और आप सभी लोग जानते ही हैं कि हमारा स्पेशल, स्पेशल जो है, अ, जीएस का बैच स्टार्ट होने वाला है, ज-, जो है आपके जनवरी के फर्स्ट वीक में स्टार्ट हो जाएगा। तो आप सभी लोग विजिट कर सकते हैं Parmanand colony Mukherjee Nagar Galaxy classes में, ठीक है। और बाकी आप सब लोग एसएससी जीडी का आनंद यूट्यूब पे लेते रहिए, ठीक है। ओके, क्या कह रहा है, निम्नलिखित में से क्या राष्ट्रपति पद की उम्मीदवारी के लिए एक आवश्यक योग्यता नहीं है? ध्यान रखना, क्या कह रहा है, योग्यता नहीं है, मतलब कह रहा है कि qualified for the election as a member of the house of people, मतलब लोकसभा के सदस्य के रूप में चुनाव के लिए योग्य हो। जरूरी नहीं है कि लोकसभा का मेंबर हो, योग्यता रखता हो, बिल्कुल बात सही है। मिनिमम 35 ईयर ऑफ एज, यानी कि 35 साल की आयु को वो पूरी कर चुका हो, ये भी बात बिल्कुल सही है, ठीक है ना। Must be citizen of India, भाई भारत का नागरिक हो, ठीक है, बिल्कुल बात सही है। हायर एडुकेशन, भैया हमारे यहाँ नेतागिरी में एजुकेशन तो नहीं है, हमारे संविधान बनाने वालों से शायद थोड़ी बहुत गलती हुई होगी, जहां तक मेरा मानना है उन्हें संविधान में इस बात को जरूर रखना चाहिए था कि वह व्यक्ति इलेक्शन लड़ने के लिए योग्य होगा या वह व्यक्ति इस पद पर जाने योग्य होगा जिसके पास मिनिमम ये क्वालिफिकेशन होनी चाहिए। तो इससे क्या होता है, देश को पढ़े लिखे लोग मिलते। अब इसका ये मतलब कतई मत निकालिए कि जो पढ़े लिखे नहीं होते हैं वो देश का विकास नहीं कर सकते हैं। भारत के इतिहास में ऐसे बहुत से अनपढ़ राजा हुए हैं जिन्होंने बहुत बड़े-बड़े काम किए हैं, जिनमें एक सबसे बड़े अनपढ़ राजा थे अकबर, इनसे भी बड़े अनपढ़ थे अलाउद्दीन खिलजी, और इनसे भी बड़े अनपढ़ थे मराठा सिरमौर छत्रपति शिवाजी। सभी लोग जानते हैं। तो आप सभी लोग जानते होंगे कि अकबर के बारे में कि कौन सा बादशाह अनपढ़ था। तो अकबर के बारे में आप सबको पता होगा, लेकिन दो बातें मैंने आपको आज बताई, मुझे लगता है आप लोगों के लिए एकदम बिल्कुल नई होंगी कि अकबर के अलावा भी दो ऐसी शख्सियत थी जो अनपढ़ थी, यानी इनको लिखना पढ़ना नहीं आता था, और वो थे अलाउद्दीन खिलजी और दूसरे थे शिवाजी थे, ठीक है। लेकिन इन तीनों के शासन में कहीं कोई प्रकार की कमी नहीं देखने को पाएंगे। जब तक इन्होंने शासन किया पूरे दबदबे के साथ शासन किया, पूरे सीना चौड़ा करके शासन किया, ठीक है। तो मैं ये नहीं कहना चाहता हूं कि लोग पढ़े लिखे नहीं होंगे तो शासन व्यवस्था नहीं कर पाएंगे, लेकिन पढ़े लिखे होंगे तो थोड़ा और बेहतर होगा, ठीक है। चलिए <clears throat> अगला क्वेश्चन यहाँ पे क्या आता है, अगला क्वेश्चन यहाँ पे क्या आता है, भारत में दशकीय जनगणना कराने की जिम्मेदारी किस मंत्रालय की है? अब भैया अगर मैं आपसे बात करूं, मैंने कई बार बताया है कि जनगणना जो है वो 1881 से शुरू हुई थी, जो 10 वर्षीय है, ध्यान रखना, जो 10 वर्षीय जनगणना है वो 1881 से शुरू हुई थी, ठीक है, ओके। इसके बाद ये जनगणना जो है ये संघ सूची का विषय है। किसका विषय है? संघ सूची का सब्जेक्ट है, संघ सूची का विषय है। तो पहले ये किसमें था? पहले समवर्ती सूची में था। किसमें था? समवर्ती सूची में, ध्यान रखना, समवर्ती सूची में था और ये बाद में इसको संघ सूची में डाल दिया गया। जनगणना कराता है देश का गृह मंत्रालय। कौन कराता है? गृह मंत्रालय, ठीक है, कौन कराता है? गृह मंत्रालय, ministry of home affair, ministry sorry माफ करना, मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर है, मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर है, ध्यान रखना, गृह मंत्रालय है, मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर, ठीक है, मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर है, इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आ जाए, क्या कह रहा है, ऊपर से मृदा की तीसरी परत की पहचान कीजिए। देखिए भैया मैं आपको बताऊं, जनरली जो सॉइल होता है ना, वो सॉइल क्या होता है, इट इज कंसिस्ट ऑफ दो तीन चीजों के पार्ट्स में बने होते हैं ये। एक तो सॉइल जो होता है वो बना होता है किसका, सॉइल को बनने में क्या होती है, एयर, दूसरा है वाटर, तीसरा है आ, तीसरा है कार्बनिक एलिमेंट, ठीक है ना, और चौथा क्या होता है, non carbonic carbonic element, non carbonic element, जैसे जैसे मिनरल्स की अगर हम बात करें, इनको मिलाकर के क्या बनते हैं, मिट्टी बनती है। तो मिट्टी को बनने में चार चीजें होनी चाहिए, ऑर्गेनिक, इनऑर्गेनिक, इसको नॉन ऑर्गेनिक या इनऑर्गेनिक कह सकते हैं, वैसे इनऑर्गेनिक कहेंगे ज्यादा अच्छा रहेगा, सुटेबल रहेगा, ठीक है, इनऑर्गेनिक कहेंगे ज्यादा अच्छा रहेगा, ठीक है, इनऑर्गेनिक, ठीक है, ओके। तो इनऑर्गेनिक एलिमेंट का मतलब क्या हुआ, मिनरल्स हो गए, ठीक है। तो ये सब मिलके क्या बनाते हैं, मिट्टी। अब मिट्टी में क्या होता है, फास्फोरस होता है, फास्फोरस होता है, नाइट्रोजन होता है, जो आपके लिए फर्टिलाइजर का काम करते हैं, नाइट्रोजन होता है। इसके अलावा ह्यूमस, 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 ह्यूमस होता है, ठीक है। ये तीन महत्वपूर्ण चीजें होती हैं। तो कहा जाता है कि जो मिट्टी की परतें होती हैं, ये सभी जो होती हैं, ये केवल आ, मिट्टी की बेसिक अगर देखें तो चार परत होती है, बेसिक देखें तो चार परत होती है। तो पहली दो परत में ये आपको देखने को मिलेगा, फास्फोरस, नाइट्रोजन, ह्यूमस की मात्रा देखने को मिलेगी। लेकिन तीसरी परत जो होती है वो अपक्षय रहित आधारित चट्टानें होती है, यानी कि रॉक्स टाइप की होती है। अपक्षय मतलब इनका जो है वाटर हेड पेरेंट्स जो है ये होता है।
आपका डी ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है, ओके। हाँ, कमेंट करते रहे प्यारे बच्चों, ठीक है, ओके। हाँ चले अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है आपके स्क्रीन पर, कह रहा है कि हेमिस पर्व, देखिए बच्चों एक तो हेमिस जो है ये आपका नेशनल पार्क भी है, क्या है आपका नेशनल पार्क भी है, और ये भारत का सबसे बड़ा है, क्या है, सबसे बड़ा, सबसे बड़ा नेशनल पार्क भी है, ध्यान रखना सबसे बड़ा नेशनल पार्क भी है। और ये आपके कहाँ पे है, लद्दाख में है, कहाँ है आपके, लद्दाख में है, इस बात का ध्यान रखें, ठीक है, हेमिस। और ये हेमिस पर्व भी आपका कहाँ का होगा, फिर लद्दाख का होगा, ठीक है। अगला कह रहा है कि 1971 भारत पाकिस्तान का जो युद्ध हुआ था, इसकी शुरुआत अगर आप देखेंगे तो 3 दिसंबर से लेकर के 12 दिसंबर तक ये युद्ध हुआ था, ठीक है। और 16 दिसंबर को, 16 दिसंबर को पाकिस्तान ने माफी मांगी, पाकिस्तान पाक ने हार स्वीकार की, हार स्वीकार की, स्वीकार की, भारत से, भारत से माफी मांगी, माफी मांगी, ठीक है, भारत से माफी मांगी। तो कह रहा है कि ये कौन सी योजना के तहत था, तो भैया अगर हम पहली की बात करें तो पहली जो है 1951 से लेकर 1956 तक थी, दूसरी जो थी उन, 1956 से लेकर के 1961 तक थी, तीसरी जो है 1961 से लेकर के उन्नीस सौ जो है छियासठ तक थी, 1966 तक थी। इसके बाद फिर क्या हुआ, 1966 से लेकर के 1969 तक अगर आप देखेंगे तो 3 साल तक जो है ये अवकाश रहा है, ये क्या रहा है, अवकाश रहा है। इसके बाद फिर उन्नीस सौ उनहत्तर, उनहत्तर से लेकर के 1974 तक जो है ये चौथी योजना चली है, क्या है, चौथी। तो ये जो ईयर आएगा ये चौथी में आएगा, चौथी पंचवर्षीय योजना में आएगा, ठीक है। तो पहला योजना अवकाश जो आता है वो आपका कब का है, छियासठ से लेके उनहत्तर तक, ठीक है। और दूसरा आता है 91 से लेके 92, ठीक, ओके। क्वेश्चन नंबर 8 क्या कहता है, भारत में हरित क्रांति। भैया अगर हरित क्रांति की हम बात करेंगे तो हरित क्रांति के जो पिता हैं वो है Norman Borlaug, Norman Borlaug, Norman Borlaug, Borlaug, ठीक है। इनका संबंध कहाँ से है, यूएसए से, ठीक है। भारत में अगर आपसे पूछें तो M S Swaminathan, M S Swaminathan, M S Swaminathan, Swaminathan. और प्यारे बच्चों ये आपसे परीक्षा में इस बार भी पूछ सकता है क्योंकि अभी इनकी मृत्यु हुई, अभी इनकी क्या हुई है, मृत्यु, अभी इनकी क्या हुई है, इनकी मृत्यु हुई है एम एस स्वामीनाथन साहब की। तो ये क्वेश्चन आपसे पूछ सकता है। तो पहला जो क्रांति आया था 1969 में आया था और दूसरा <coughs> 1982 के समय में आया था। तो कह सकते हैं 1970 और 80 के दशक में, 1970 और 1980 के दशक में हरित क्रांति का पहला चरण माना जाता है, ठीक है, ओके।
चल अगला क्वेश्चन क्या आता है, अगला क्वेश्चन क्या आता है, एशियाई खेल 2018 का आयोजन निम्नलिखित में से किस देश में किया गया था? इंडोनेशिया, सिंगापुर, थाईलैंड, मालदीव। क्या होगा इसका सही उत्तर? क्या हो जाएगा इसका सही उत्तर? तो बच्चों इसका सही उत्तर हो जाएगा अपना पड़ोसी साउदर्न कंट्री जो है वो, उसका क्या नाम है? इंडोनेशिया। क्या है? इंडोनेशिया। तो यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा इंडोनेशिया। चलिए हाँ चलो भाई इसका आंसर दो भाई, फटाफट आंसर दो, बहुत शानदार क्वेश्चन आ रहा है आपके सामने। क्या कह रहा, अपर्णा सतीशन को किस नृत्य शैली में उत्कृष्ट प्रदर्शन के लिए प्रतिष्ठित भारत शास्त्रीय नृत्य प्रवीण राष्ट्रीय पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? It is very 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 important question, आप सब लोग मुझे बताइए। तो बच्चों, मेरे लाडलों, मेरे रसगुल्लों, एक बात मुझे बताओ कि कथकली कहाँ का है? छाप दो कमेंट बॉक्स में। भरतनाट्यम कहाँ का है? तमिलनाडु। तमिल तमिलनाडु नहीं है भैया, तमिलनाडु है, ध्यान रखना, तमिलनाडु है, तमिलनाडु नहीं है, है ना। नहीं तो तमिलनाडु वाले नाराज हो जाएंगे भैया कि सर आप क्या बोल रहे हैं, तमिलनाडु बोल रहे हैं, है ना। उसके बाद लावणी जो है ये महाराष्ट्र का है, महाराष्ट्र, अपना प्यारा महाराष्ट्र। और कुचिपुड़ी आंध्र प्रदेश का है, और इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? कुचिपुड़ी। क्या हो जाएगा इसका सही answer? Kuchipudi, it is in Andhra Pradesh. तो सही आंसर क्या हो जाएगा? अपर्णा सतीशन जो है उनका नृत्य शैली क्या है? कुचिपुड़ी है, ठीक है, ओके। चले क्वेश्चन नंबर इलेवन की तरफ बढ़ते हैं भाई। क्वेश्चन नंबर इलेवन क्या कहता है? क्वेश्चन नंबर इलेवन के बारे में आप लोग मुझे बताएंगे। कह रहा है कि जो पुरुष लोग डिस्क फेंकते ना, देखा होगा ऐसे गोल गोल गोला होता ना, ऐसे ऐसे गोल गोल घूम के ऐसे फेंकते, ऐसे करके फेंकते नहीं, हाँ। तो पुरुषों की श्रेणी में फेंके जाने वाले चक्र में प्रयुक्त चक्र का जो व्यास और वजन होता है, अब जैसे यहां पे मैं आपसे बोलूं कि एक चक्र है, ये एक चक्र है, ठीक है, ये एक क्या है, चक्र है, एक डिस्क है, ठीक। और इस डिस्क में थोड़ा सा ये पार्ट जो है बीच में खाली होता है, ये थोड़ा सा पार्ट यहाँ पे क्या होता है, खाली होता है। अब अगर आप देखेंगे इसका जो व्यास होता है, अब इसका जो देखेंगे आप सभी लोग जो है, इसका जो व्यास होता है, इसका जो व्यास होता है, इसका जो व्यास होता है यहां से लेके यहां तक, क्योंकि आधी एरिया लेंगे त्रिज्या होगी, तो इसका जो व्यास है, व्यास डायमीटर जिसको आप कहते हैं, तो इसका व्यास जो है वो कितना होता है, बाईस सेंटीमीटर होता है। कितना होता है, बाईस सेंटीमीटर। ये मेल के लिए होता है, और यहीं पर अट्ठारह सेंटीमीटर किसके लिए होता है, फीमेल के लिए होता है।
फीमेल के लिए होता है, ठीक है। और इसका अगर मैं वेट की बात करूं, इसका वजन की मैं अगर बात करूं तो इसका वजन कितना होता है, दो केजी, ठीक है, दो केजी होता है। तो दो केजी और व्यास कितना है, बाईस, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, सी इसका क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन आ जाइए। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, दो हज़ार उन्नीस में भारत कितने मिलियन टन इस्पात का विनिर्माण कर संसार में कच्चा इस्पात उत्पादकों में दूसरे स्थान पे है। तो भैया अगर मैं यहाँ पे पहले स्थान पे बात करूं तो पहले स्थान पे, पहले स्थान पे है चीन। पहले स्थान पे क्या है, चीन। इसका उत्पादन कितना है मेरे लाडलों, इसका उत्पादन है नौ सौ छियानवे दशमलव तीन मिलियन टन। ध्यान रखना मिलियन टन इसका ये उत्पादन है, नौ सौ छियानवे दशमलव तीन मिलियन टन इसका उत्पादन है, पहले स्थान पे है। और भारत का जो है एक सौ ग्यारह दशमलव दो मिलियन टन उत्पादन है, इस बात का ध्यान रखेंगे, ठीक है। क्या है, मिलियन टन इस्पात का विनिर्माण का संसार में कच्चा इस्पात उत्पादक में दूसरे स्थान पे है, ठीक है, ओके। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते भाई। अगला क्वेश्चन क्या है, निम्नलिखित में से कौन से तत्व की परमाणु संख्या तैंतीस है। तो भैया आपसे पूछा तैंतीस किसकी है, तो बच्चों आप सभी को बतानी है तैंतीस किसकी है। आप सभी लोग जानते हैं कि बेरियम की जो होती है वो कितनी होती है, छप्पन होती है। इसके बाद नियॉन की कितनी होती है, आप सभी लोग कहते हैं भैया नियॉन की कितनी होती है, दस होती है। इसके बाद नंबर आता है आयोडीन का, तो आयोडीन कहते हैं आप लोग इसकी कितनी होती है, तिरेपन होती है। अब बच गया आर्सेनिक, अब बच गया आर्सेनिक। अब ध्यान रखना बच्चों, आर्सेनिक के कारण, ध्यान रखना आर्सेनिक के कारण, आर्सेनिक के कारण कारण गंगा का पानी, गंगा का पानी पानी पूर्वी यूपी में, पूर्वी यूपी में पीला दिखता है। क्या दिखता है, पीला दिखता है। पहला पॉइंट, पीला दिखता है, यह पहला पॉइंट हो गया। दूसरा पॉइंट क्या है, इसके कारण दामोदर, दामोदर, दामोदर क्या है, दामोदर प्रदूषित, प्रदूषित, प्रदूषित है। क्या है दामोदर, क्या है, प्रदूषित है। क्या है, प्रदूषित है। तो दामोदर किस तत्व की वजह से प्रदूषित है बच्चों, आर्सेनिक की वजह से, और इसकी वजह से गंगा में भी पीलापन आ गया है, ठीक है। तो आर्सेनिक इसका सही आंसर हो जाएगा। इसका एटॉमिक नंबर होता है आपका तैंतीस। आपसे पूछ रहा है कि पास भारत में बैंक नोट जारी करने का एकमात्र, भैया बैंक नोट जारी करने का राइट केवल और केवल किसके पास है, आरबीआई के पास है। किसके पास है, आरबीआई के पास है। ध्यान रखना, आरबीआई, आरबीआई एक्ट 1934 ये है, इसका एक सेक्शन है, सेक्शन नंबर 22, ठीक है, सेक्शन नंबर 22, इसी के तहत ये जारी करता है क्या? बैंक नोट। क्या जारी करता है? बैंक नोट। ध्यान रखना, बैंक नोट क्या है? बैंक नोट। अधिकतम कितने तक का नोट छाप सकता है, ये क्वेश्चन पूछा गया है परीक्षा में कि इस अधिनियम के तहत आरबीआई कितने तक का नोट छाप सकता है, तो अधिकतम दस हजार, ध्यान रखना दस हजार के नोट, दस हजार के नोट, नोट छाप सकता है, दस हजार के नोट छाप सकता है, सकता है, दस हजार के नोट छाप सकता है इस एक्ट के तहत। ध्यान रखना बच्चों, इस एक्ट के तहत, ठीक है, ओके। तो आरबीआई का ये हो जाता है रिजर्व बैंक, ठीक है, ओके। अगला क्वेश्चन आ जाइए, क्या है पंद्रह नंबर क्वेश्चन क्या कहता है कि एक मई 2022 से नीति आयोग के नए उपाध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? बताइए भाई, नीति आयोग के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? जल्दी से आप सब लोग मुझे बताएंगे, नीति आयोग के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? बहुत अच्छा क्वेश्चन है, जल्दी से बताएंगे। तो भैया नीति आयोग के रूप में किसको नियुक्त किया गया है? डॉक्टर सुमन बेरी को। किसको? डॉक्टर सुमन के बेरी इनका पूरा नाम है, इनको नियुक्त किया गया है। चले, और इसका अध्यक्ष कौन होता है भैया? प्रधानमंत्री होता है, है ना। नीति आयोग की स्थापना एक जनवरी 2015 में हुई थी, प्लानिंग कमीशन के स्थान पे। मौर्य साम्राज्य इतना बड़ा था इसलिए अलग-अलग हिस्सों पर अलग-अलग शासन किया जाता था। तो अलग-अलग हिस्सों पे अलग-अलग शासन कौन करता था? उसके लिए क्या होते थे? राज्यपाल होते थे, ठीक है, राज्यपाल होते थे। और राज्यपाल कौन होते थे? ज्यादातर राजा के परिवार के लोग होते थे, ठीक है। लेकिन कह रहा है आसपास के इलाकों पर सम्राट का सीधा नियंत्रण होता था, ठीक है। तो किसके आसपास? पाटलिपुत्र, क्योंकि मौर्यों की राजधानी क्या थी? पाटलिपुत्र। अब पाटलिपुत्र के पड़ोस में जो स्टेट्स थे उन पर राजा का सीधा नियंत्रण होता था, वहां पर राज्यपाल का अपॉइंटमेंट नहीं होता था। राज्यपाल का अपॉइंटमेंट दूर होता था, जैसे उज्जैन के लिए, तक्षशिला के लिए, है ना, गुजरात के लिए वहां होता था। खलीफा की तत्कालिक शक्तियों की रक्षा के लिए बंबई में एक खिलाफत समिति का गठन किया गया था। आप सभी लोग जानते हैं खिलाफत समिति, खिलाफत जो समिति है, खिलाफत जो समिति है इसका गठन अगर आप देखेंगे तो बॉम्बे में ये होता है भैया मार्च के महीने में, मार्च 1919 में। मोहम्मद अली और शौकत अली कौन करते हैं? मोहम्मद अली और शौकत अली, शौकत अली, इनको आप इतिहास में क्या कहते हैं? अली ब्रदर्स। क्या कहते हैं? अली बंधु। क्या कहते हैं? अली बंधु। जिसकी बैठक कहाँ हुई? दिल्ली में हुई, और इसका नेतृत्व किसने किया? महात्मा गांधी ने किया। यह आपका सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है, मार्च 1919, ठीक है, क्योंकि तुर्की के खलीफा का अपमान हुआ था इसलिए भारत के मुसलमानों ने उसका विरोध किया। कोशिका आकार, क्या क्वेश्चन कह रहा है? कोशिका आकार का निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही है? कह रहा है जो आरबीसी होती है, आरबीसी जो होती है उसका जो सेल होता है उसका आकार गोलाकार होता है, डिस्क जैसा, ठीक है, बिल्कुल सही है। पेशी कोशिका जो मसल सेल्स होती हैं वो कैसी होती है? स्पेंडल शेप्स होती हैं, बिल्कुल सही है। दोनों पॉइंट आपका क्या है? सही है, दोनों का सही है, दोनों का शेप सही है, दोनों का क्लियर आंसर है। चले अगला क्वेश्चन आ जाइए। क्वेश्चन नंबर 19 क्या कहता है भाई? कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा कर्तव्य, निम्नलिखित में से कौन सा कर्तव्य भारतीय संविधान के बयालीसवें संशोधन द्वारा नहीं जोड़ा गया था? द्वारा नहीं जोड़ा गया था। अच्छा, यहां पे कुछ मिस्टेक दिख रहा है भाई, यहां पे होगा बयालीसवें संशोधन द्वारा जोड़ा गया था, यहां पे नहीं को हटा दीजिए, यहां पे नहीं को हटा दीजिए, क्योंकि मैं आपको बोलूं अगर आपसे, मैं नहीं को क्यों हटा रहा हूं, क्योंकि संशोधन से, संशोधन से पहले 11 थे और 10 थे, बाद में एक बढ़ के 11 हो गया, तो जाहिर सी बात है एक ऐड हुआ है और यहाँ ऑप्शन में 4 है, तो कैसे पॉसिबल होगा? तो ये जो 14 साल के बच्चों की शिक्षा की बात है यही ऐड किया गया था। बाकी संस्कृति की सुरक्षा करना, उसका महत्व समझना, ये पहले से था। पब्लिक प्रॉपर्टी की सुरक्षा करना, हिंसा को रोकना, ये भी पहले से था। देश की अखंडता को बनाए रखना, ये भी पहले से था। तो क्या बयालीसवें संशोधन द्वारा जोड़ा गया था? तो ये, ये वाला जोड़ा गया था, इसमें नहीं को हटाना पड़ेगा, ठीक है, टाइपिंग मिस्टेक। ओके, चले अगला क्वेश्चन क्या है? कह रहा है सितंबर 2022 में भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा यस बैंक के गैर कार्यकारी अंशकालिक अध्यक्ष के रूप में किसे मंजूरी दी गई है? यानी कि किसको बनाया गया है रिजर्व बैंक के, यस बैंक के कार्यकारी अंशकालिक अध्यक्ष के रूप में, ठीक है। आप जानते हैं कि 2-3 साल पहले, कोरोना से पहले यस बैंक पूरी तरीके से डूब चुका था, इसकी मार्केट वैल्यू खत्म हो चुकी थी, और इसी को सपोर्ट करने के लिए कार्यकारी अध्यक्ष के रूप में रामा सुब्रमण्यम को गांधी को नियुक्त किया गया है, रामा सुब्रमण्यम गांधी को नियुक्त किया गया है, ठीक है। ओके, चले अगला क्वेश्चन आ जाते हैं। अब हिंदी की तरफ बढ़ते हैं, हिंदी में देखते हैं क्या है क्वेश्चन।
कह रहा है गीतों की लड़ियां, हे भैया गीतों की लड़ियां होती कि मोतियों की लड़ियां होती? गीतों की लड़ियां नहीं होती, गीतों की कड़ियां होती हैं। कहते ना कि एक कड़ी और सुना दो, एक कड़ी और सुना दो, जिसको संगीतकार लोग मुखड़ा कहते हैं उसको हम लोग कड़ी कहते हैं, ठीक है, ओके। तो लड़ियां नहीं होती है, कड़ियां होती है। निम्न विकल्पों में से एक वाक्य में असुर शब्द के लिए उचित पर्यायवाची का प्रयोग हुआ है। रजनीचर का स्वभाव दुष्टापूर्ण होता है। देखिए पहला ही ऑप्शन मिल गया आपको, बाकी पढ़ने जरूरत ही नहीं। वह दंभ करता है तो करने वाला तो करता है, चाहे राक्षस हो चाहे मानव हो। दर्प मतलब अहंकार होता है, दर्प का मतलब क्या होता है? अहंकार। क्या होता है? अहंकार, ठीक है। श्याम घमंडी है, नहीं। रजनीचर, यहाँ पे पहला ऑप्शन हो जाएगा, रजनीचर का स्वभाव दुष्टापूर्ण होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? जिसकी सीमा ना हो, भैया जिसकी सीमा ना हो असीम, क्या है? असीम। जिसकी सीमा ना हो वो क्या है? असीम है, ठीक है, या असीमित है जिसको हम कहते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन नंबर चार, इनमें से कौन सा शब्द अग्नि का पर्यायवाची नहीं है? अगर आपसे पूछ रहा है कि अग्नि का पर्यायवाची नहीं है। भैया पावक है, अनल है, हुतासन है, लेकिन अभंग नहीं है। अभंग नहीं, अभंग नहीं है, ठीक है, अभंग नहीं। अभंग का मतलब जिसका भंग ना हो, जो, जो टूटे ना, अखंड रहे, ठीक है, वो है अभंग। ओके, क्वेश्चन नंबर फाइव, निम्नलिखित वाक्यों के लिए किस शब्द में अशुद्धि है? कह रहा है कि वाक्यों के लिए किस शब्द में अशुद्धि है, अशुद्धि की पहचान करनी है। देशों में यह बीमारी कोरोना, इसको थोड़ा सटा दीजिए, कोरोना के कारण फैली है। तो ये बीमारी सही दिख रही है क्या आपको? बीमारी ऐसे लिखेंगे क्या? बीमारी ऐसे लिखेंगे, बीमारी ऐसे लिखेंगे, यानी ये स्पेलिंग मिस्टेक है यहाँ पे, ठीक है। तो बीमारी कहाँ पे गलती है? बीमारी, बीमारी, ठीक है, ओके। क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या कह रहा है? उसके पक्ष में अनेक लोग हैं, उसके पक्ष में अनेक लोग हैं, इसका मतलब क्या हो गया? विरोध में इसके विपक्ष, क्या आ जाएगा? विपक्ष, ठीक है। चलो आइए जल्दी जल्दी आंसर करते रहे बच्चों, जल्दी जल्दी आंसर करते रहे। कहते हैं मुट्ठी गरम करना, भैया मुट्ठी गरम करना, घूस देना, शुभारंभ करना, शुभारंभ शुभारंभ करना या कलंक लगाना, मुट्ठी गरम करना। बोलो, अक्सर कहते हैं ना कि हाथ गरम करना, हाथ गरम करना, मुट्ठी गरम करना, दोनों में अंतर है कि नहीं है? तो क्या हो जाएगा? मुट्ठी गरम करना, घूस देना, क्या हो जाएगा? घूस देना। हाथ गरम करना मतलब धाक जमाना, ठीक है, लड़ाई झगड़ा करना, घूस देना यहाँ पे हो जाएगा। मुट्ठी गरम करना मतलब घूस देना। हमें किसी बूढ़े व्यक्ति के बुढ़ापे का तिरस्कार नहीं करना चाहिए। बुढ़ापा, बुढ़ापा ये भाववाचक संज्ञा है। अगर आपसे कोई पूछे कि कौन सी संज्ञा है तो आप बोलेंगे इट्स अ भाववाचक संज्ञा, ठीक है। ये क्या है? भाववाचक संज्ञा है, ठीक है। बूढ़े का बुढ़ापा जो है वो भाव है। दिए गए वाक्यांश के लिए सार्थक शब्द बताइए। दोपहर के बाद का समय, भैया दोपहर के बाद का समय क्या होता है? दोपहर के बाद का समय को बोलते हैं अपराह्न। अपराह्न का मतलब क्या होता है? तीसरा पहर। क्या होता है? तीसरा पहर, तीसरा प्रहर, ठीक है। तीसरा पहर, पहर होता है, प्रहर नहीं होता, तीसरा, तीसरा पहर होता है, तीसरा पहर होता है, ठीक है। ओके चले नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं भाई। क्वेश्चन नंबर टेन क्या कह रहा है? जहां तक हमारा विचार तो यही है। अरे ऐसे थोड़ी होता है, हमारा विचार तो यही है, है ना। जहां तक क्या होता है, जहां तक क्या होता है। जनरली हम लोग बोलचाल की भाषा में बहुत कुछ बोलते हैं, लेकिन बहुत कुछ गलत भी बोलते हैं भाई। जहां तक क्या होता है, व्हाट इज जहां तक, जहां तक गलत है। सिंपल बोलिए, हमारा विचार तो यही है कि आप लोग पढ़ाई करें, सक्सेस मिलेगी, है ना। हाँ, अब इसमें जहां तक वर्ड लाने का कोई मतलब नहीं है, है ना। फर्जी में भौकाल बना रहा है। अगले माह वसंत ऋतु प्रारंभ होगी, इसमें कह रहा है वसंत का विलोम। भैया वसंत का मौसम जो होता है वो गजबे होता है, बसंत का और हेमंत का, है ना। उसमें ना तो बहुत ठंडी होती ना बहुत गर्मी होती, एकदम बिल्कुल मजेदार मौसम होता है, है? समझ रहे नहीं समझ रहे? इसका विरोध में क्या होता है? पतझड़ होता है, चारों तरफ एकदम बिल्कुल वो मार्च क, है ना, पंद्रह मार्च के बाद का समय, चारों तरफ पत्तियां गिर रही होती हैं, चेहरे पे चिड़चिड़ापन होता है, एकदम बिल्कुल हालत खराब होती है पूरा लास्ट मार्च, है ना। अगला क्वेश्चन क्या है? टुट्टी की ओर से शिकार खेलना। टड्डी की ओर, यहाँ पे थोड़ा सा मिस्टेक है, टड्डी की ओर ओर से शिकार खेलना, टड्डी की ओर से शिकार खेलना, इसका मतलब क्या होता है? छल कपट। ध्यान रखना, क्या होगा इसका आंसर? छल कपट से काम लेना। क्या होता है? छल कपट से काम लेना। क्या होता है? छल कपट से काम लेना, या छिपकर शिकार करना नहीं होता है, छल कपट से काम लेना होता है। चलिए अगला क्वेश्चन आ जाते हैं। निम्नलिखित वाक्य में रेखांकित खंड के स्थान पर प्रयुक्त होने वाले सबसे उपयुक्त विकल्प का चयन करिए। टब पानी से ठूसम ठूस भरा। ए भैया, ठूसम ठूस कोई चीज को भरते हैं क्या? पानी को भरते हैं क्या? आप क्या कहते हैं? टब पानी से लबालब भरा है। लिक्विड वाली जो चीज होती है वो लबालब होती है, लबालब है। टब जो है वो पानी से क्या है? लबालब है, ठीक है, ओके, लबालब है। अगला क्या कह रहा है? निम्नलिखित में से विशेषण शब्द का उदाहरण क्या है? भारत, धन, समाज, भारतीय।
विशेषण क्या है? भारतीय। क्या है? भारतीय, जो भारतीय, भारत की विशेषता बताता है, भारतीय। अगला क्वेश्चन, वाक्यांश के लिए सार्थक शब्द जो समान ना हो, जो समान ना हो वो विषम है, जो समान ना हो, जो इवन ना हो वो क्या है? विषम है। ठीक है, वो क्या है? विषम है। अब आइए बात करते हैं, एक स्टोरी आएगी, उसको फिल इन द ब्लैंक्स करना है। क्या आपने कभी इस बात पर गंभीरता पूर्वक क्या हुआ? विचार, यहाँ पे क्या आ जाएगा? विचार। गंभीरता पूर्वक विचार किया है? भैया अभी तक तो नहीं किया है, लेकिन आगे करेंगे। क्या है देखें कहानी क्या है। गंभीरतापूर्वक विचार किया है कि आज हम जो कुछ भी उसमें किस किस का योगदान है, माता का, मातृभूमि का, मातृभाषा का, या फिर इन सब का एक, इन सब का एक जननी हमें जन्म देती है। यस, माता ही जन्म दे सकती है, है ना, जननी हमें जन्म दे सकती है, है ना, जन्म देती है। ठीक है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा? जननी हो जाएगा। ठीक है, ओके। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगले पॉइंट में क्या कह रहा है, तीसरा नंबर यहाँ पे आ जाएगा, मनुष्य बनाने का अपकार करती है, अपकार नहीं होगा, उपकार होगा, सॉरी उपकार लिखा है, उपकार करती है। इस उपकार का, इस उपकार का, इस उपकार का क्या ऋण हम सबसे अधिक है। ऋण यहाँ पे क्या है? ऋण हम सब पे क्या है? अधिक है। ऋण हम सब पर क्या है? सबसे अधिक है। यहाँ पे क्या होगा? ऋण भरा जाएगा। ठीक है, ओके। अगला क्वेश्चन क्या है? फिल इन द ब्लैंक्स में चौथे नंबर पे, हम अपनी, हम अपनी मातृभूमि के सच्चे सपूत कहलाएंगे। तो यहाँ पे क्या भर देंगे आप? मातृभूमि। क्या भर देंगे आप? मातृभूमि। ध्यान रखें, क्या भर देंगे आप? मातृभूमि भर देंगे। ठीक है, ओके, तो मातृभूमि भर देंगे यहाँ पे। ओके, अगला क्वेश्चन क्या आ जाता है यहाँ पे, कह रहा है, कह रहा है कि सच्चे सपूत कहलाएंगे, किंतु यह काम इतना सरल नहीं है। यह काम तो तलवार की, तलवार की नोक पर चलने का है। तलवार की धार, तलवार की धार होता है, है ना, तलवार की धार, तलवार की धार, ठीक है, तलवार की धार पर चलने का है। तो बच्चों आपने देखा कि यहाँ पर हम लोगों ने क्वेश्चन सॉल्व कर लिए हैं। ठीक है, तो आप सब लोग ऐसे ही क्वेश्चंस के लिए Galaxy Classes के साथ जुड़े रहे और शानदार अच्छे अच्छे क्वेश्चन आप सभी लोग करते रहे। तो प्यारे बच्चों, आप सब लोग जीएस स्पेशल के बैच में आ सकते हैं। और हाँ, आपको यह भी सूचित कर दूं कि सुबह साढ़े नौ से लेके जो है ग्यारह बजे तक, और उसके बाद फिर जो है आ, हमारे बैचेस चलते हैं बारह साढ़े ग्यारह बजे से लेकर के साढ़े बारह एक बजे तक, और इसके बाद फिर एक बजे से बैचेस चलते हैं। लगभग लगभग ये मान के चलें कि तीन तीन घंटे के <clears throat> बैचेस होते हैं।
जिसमें हम वीकली और डेली वाइज उसमें सब्जेक्ट चेंज करके हम लोग क्लासेस करते हैं, ठीक है। जैसे आज हम हिस्ट्री पढ़ेंगे तो कल ज्योग्राफी पढ़ेंगे, फिर उसके बाद पॉलिटी पढ़ेंगे, फिर इकोनॉमिक्स पढ़ेंगे। इससे क्या होगा <coughs> कि डेली आपको नए नए सब्जेक्ट्स मिलते रहेंगे और आप उसको अच्छे से करते रहेंगे, ठीक है। तो आप जुड़े रहें Galaxy Classes के साथ, ओके, स्टे ट्यून्ड रहें। तो सभी को भाई राम राम, जय हिंद, मिलते हैं कल की क्लास में। Thank you.